तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अमरिता उनिवर्सटी एंड जैन उनिवर्सटी के बारे में तो देखिए जब भी कोई स्टूडेंस एड्मिशन लेने का डिसाइड करता है तो उसके माइंड में सबसे पहला कॉस्चिन है यही आता है कि किस उनिवर्सटी में एड जैन उनिवर्सटी तो किन चीजों के बेसिस पर देखिया ओन धब बेसिज ऑफ अप्रूबर्स एंड एक्रिदेंशियर स्टूडेंट रिटिंग स्टूडेंट चॉडेंट चॉइस एंड हाइंड पार्टन एक्सेक्टर चली अब वीडियो को शुरू करते हैं दोनों के क जैन उनिवर्सटी की बात करें तो उसका है 68 नंबर एन इरेफ रैंकिंग अगर इसकी नैक अप्रूबल की बात करें तो यह दोनों ही उनिवर्सटी नैक A++ अप्रूब्ड हैं उसके बाद अगर UGC-DEB अप्रूबल की बात की जाए मतलब की UGC-University Grant Commission and Distance Education Board तो दोनों ही दोनों से approved हैं मतलब की study education यहां पर करवा सकते हैं distance mode से भी और यहां पर campus mode से भी और दिखिए दोनों ही उनिवर्सटी के पार WES approval है मतलब की worldwide globally आपकी सारी degrees valid लेने वाली हैं अगर आप यहां से admission लेकर study करते हैं तो ठीक है यहां तक clear दिखिए यह तो similar मैंने comparison आपको बता chef ranking है ठीक है यहां तक clear तो चलिए अब second point के बात करते हैं वह हमारा यहां पर आता है campuses and location ठीक है तो यहां पर दिखिए अमरिता उनिवर्सटी की बात करें के seven campuses हैं इंडिया में और इसका यहां पर headquarter कहां पर located है वहां कॉमिटर में यहां पर इसका जो headquarter है उसकी जो अगर हम campuses के area की बात करें तो 400 acres में इसका campus यहां पर फैला हुआ है अगर जैन उनिवर्सटी की बात करें तो दिखिए यह located है बैंगलोरु करनाटगा में इसके campus area की बात करें तो 300 acres का इसका campus यहां पर बना हुआ है ठीक है तो यहां पर हमने यह चीज़ों को भी अब देख लिय तो अब हम देखिए third point में comparison करेंगे on the basis of features, advantages तो अमरितन उनिवर्सटी की बात करें देखिए 7th best university है इंडिया में प्लस से यहां पर 20,000 प्लस इसके students हैं offline mode से 1650 प्लस इसके faculty members हैं जिसमें देखिया और 800 प्लस इसके पास PhD faculty भी है यहां पर 207 programs इसके यहां पर available हैं यहां पर आगे अगर इसकी आप accredential recognition देखना जाते हैं तो वो भी अभी आपको scheme पर सारी यहां पर दिखाई दे रही होगी WS approval आपको यहां पर दिखाई दे रही इसके hiring partners हम यहां पर देखें तो देखिये हैं तो देखिये अब हमने features and advantages देख ली और अब हम बात करने वाले हैं कि अगर आप चाहते हैं कि आपको देखना है कि student कितने यहां पर student की क्या rating है और universities को लेकर student की क्या choice है ठीक है तो वो आपको कहां से पता चलेगा देखिये उसके लिए आपको visit करना पड़ेगा collegevidya.com पर देखिये जितनी भी 75 प्लस approved UGC हैं DEB approved university हैं उन सभी के बीच में comparison करके उनके भी student rating है student choice को चेक कर सकते हैं तो आपको simply करना क्या है जिस भी program में आप admission लेने वाले हैं उस पर आपको click करना है then कुछ basic detail आपको fill करन यहां से ले सकते हैं and universities में compare करने के लिए आपको add to compare पर click करके तीन university आपको select कर लेनी है जिन में आपको comparison करना है उसके basis पर देखिये आपको सारे comparison 30 plus factors के साथ दिखा ही दे जागा कि कौन सी company में आपकी placement हो सकती है आपकी क्या यहां पर आगे student choice student rating क्या है और आपको यहां पर EMI की facility भी available मिलती है और आपको placement support मिलता है जो कि आप देखिये admission से लेकर आपको dedicated council दे दिये जाता है जो आपको placement support तक आपकी help करता है और देखिये admission लेने के लिए जैसे आप simply यहां पर fees पर click करेंगे तो आपको redirect कर देगा university की official website पर जिससे कि आपके साथ fraud होने के chances भी बिल्कुल खतम हो जाते हैं देखिये college विदय की और से आपको बहुत सारी placement support services मिलती है career booster programs मिलते हैं जिनके अगर वैसे फीस की बात कीज़े तो रुपी 6999 इसकी cost रहती है लेकिन अगर आप उस link से admission लेते हैं जो मैंने नीचे डिश में डाला हुआ है तो वहां से आपको सारी चीजें free of cost मिलने वाली हैं तो दीखे दोस्तों इस तरीके से आप किसी भी university में अगर आपका अभी तो डाउट था देखिया एमरिता एंजयान को लेकर लेकिन अगर आपको किसी भी university में आप conversion करना जाते हैं तो एक बर आप जाकर visit करके नीचे से callavidya.com से यहां पर comparison करके अगर आप यहां से admission लेंगे तो आपको यह सारी facility साथ में मिलेंगी जो मैंने आपको बताई है EMI में fees pay करने के facility, placement की faculty and और यहां पर देखिया आपको dedicated counselor की faculty and आप यहां पर अपनी counseling ले सकते हैं तो यह सारी चीज़ें आपको free of cost यहां से मिल जाएंगी तो दोस्तों उमीद करता हूँ आपके लिए वीडियो valuable रही होगी तो मैंने यहां पर काफी चीज़ें cover करने की कोशिश की है लेकिन अगर free भी आपको query रहती है उसे आप comment section में comment कर सकते हैं मैं उसका भी reply करने की पूरी कोशिश करूँगा और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो यह कर दो